नमस्कार दोस्तों, आज की video में हम सीखेंगे कि अपने youtube channel के लिए banner art kaise banaye, जिसको banner art भी बोलते हैं और बैनर पोस्टर भी बोलते हैं। तो दोस्तों हम अपने चैनल के लिए banner art बनाएं। तो दोस्तों हम कैनवा एप्लीकेशन से अपने चैनल के लिए banner art बनाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको कैनवा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से जाकर। तो दोस्तों मेरे पास कैनवा एप्लीकेशन डाउनलोड किया हुआ है तो मैं उसको ओपन करता हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार से आपके सामने कैनवा एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों कैनवा एप्लीकेशन ओपन होने के बाद में आप पहली बार डाउनलोड करोगे तो कुछ परमिशन मांगेगा, तो परमिशन दे देने का और गूगल से लॉगिन कर लेना है। तो दोस्तों अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे ऊपर सर्च बार में दोस्तों अभी हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं youtube channel art. टाइप करोगे तो आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ से आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों हम सिलेक्ट कर लेते हैं youtube channel art, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम यहाँ से youtube channel art select कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद में दोस्तों तो दोस्तों आपके सामने बहुत सारे बैनर आ जाएंगे और आपको जो भी पसंद लगेगा वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। अगर यहाँ से आप ये बैनर नहीं लेना चाहते हो तो आप दोस्तों यहाँ से भी ले सकते हैं, ब्लैंक लिखा हुआ यहाँ से भी। लेकिन दोस्तों अभी हमको यहाँ से नहीं लेना है, ब्लैंक से नहीं लेना, हमको यहीं से लेना है। तो दोस्तों हम यहाँ से पसंद कर लेंगे कि हमको कौन सा अच्छा लग रहा है, उस, उस पोस्टर को हम सिलेक्ट कर लेंगे। जो पोस्टर हमको अच्छा लग रहा है, banner art अच्छा लग रहा है, उस banner art को हम सिलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों अभी हमारे सामने कौन सा है banner art जो देखने में मस्त लग रहा है वो वाला। तो दोस्तों मैं ये वाला ले लेता हूँ, ठीक है। इसको लिया मैंने, क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में दोस्तों अभी ये कुछ प्रोसेस ले रहा है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार से ओपन होके आ जाएगा। तो इस यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे क्लिक करना है और इसको डिलीट कर देना है, ठीक है। इसको भी डिलीट कर देना है। तो दोस्तों हम इसको भी क्लिक करके अभी डिलीट कर देते हैं, दोनों को डिलीट कर देते हैं, ठीक है। ए एस लिखा हुआ इसको भी हम डिलीट कर देते हैं, इसको भी क्लिक करके। तो दोस्तों हमने उसको भी क्लिक कर दिया। तो दोस्तों अभी आपका चैनल किस नाम से है उस चैनल का नाम आपको लिखना है। तो दोस्तों अभी हम यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिखेंगे। तो उसके लिए दोस्तों हम यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आगे इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों आगे आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको एड ए हेडिंग पे क्लिक कर देना है। तो ठीक है दोस्तों, हमने क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद में देखिए आप इस प्रकार से ओपन होके आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे फिर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख दीजिए। तो दोस्तों मेरे चैनल का नाम है गीता शॉर्ट्स। तो यहाँ पे मैं अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे लिख देता हूँ मैं गीता शॉर्ट्स, ठीक है। तो मैं गीता शॉर्ट्स लिख देता हूँ, गीता shorts, S H O short. तो दोस्तों अभी ये मैंने अपने चैनल का नाम लिख दिया गीता शॉर्ट्स, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस प्रकार से आप लिख सकते हो और इसका कलर भी चेंज कर सकते हो। कलर चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा, जो भी आप कलर पसंद करो वो कलर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए ये वाला कलर यहाँ से आप ले सकते हो, कोई सा भी कलर जो आपको अच्छा लगे वो कलर दे सकते हो। तो जैसा कि मैंने ये कलर दिया, ठीक है। अब इसका हम फ्रंट चेंज करेंगे। फ्रंट चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे, फ्रंट ये लिखा हुआ फ्रंट में आएंगे। फ्रंट में क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको फ्रंट चूज़ कर लेना है जो आपको अच्छा लगे वो वाला। तो दोस्तों यहाँ से मैंने फ्रंट चेंज कर लिया है, जो कि अर्चियो ब्लैक लिखा हुआ, इस पर क्लिक करके मेरा देखिए अभी इस प्रकार से चेंज हो गया है, कितना मस्त लग रहा है। तो दोस्तों अभी ये हमारा इस प्रकार से दिखेगा। आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हो और इसमें से फ्रंट साइज में ले सकते हो, जो भी फ्रंट आपको अच्छा लगे वो साइज में इसको यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो मैं अभी इसको कुछ नहीं करूँगा, चलिए थोड़ा करके देखता हूँ। तो ये इतना बड़ा कर लिया, ठीक है। तो भी अच्छा, तो अभी अच्छा लग रहा है दिखने में। तो दोस्तों इसके बाद में हम क्या करेंगे, तो दोस्तों इसके बाद में आप यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हो, अपना फ़ोटो लगा सकते हो या फिर अपने चैनल का लोगो लगा सकते हो या फेसबुक का लोगो लगा सकते हो, और भी इसको कस्टमाइज करके बहुत सुंदर बना सकते हो, बहुत ही अच्छी तरह से सुंदर बना सकते हो। तो दोस्तों अभी हमने यहाँ पे अपना चैनल का नाम लिख दिया और अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना फ़ोटो लगाएंगे। तो अपना फ़ोटो लगाने के लिए प्लस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों ऐसा पेज ओपन होके आ जाएगा आपके सामने। तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा गैलरी। यहाँ पे देखिए ये गैलरी लिखा हुआ, गैलरी में हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों आगे इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा, जो कि आपकी गैलरी में लेके चला जाएगा आपको। तो दोस्तों अभी आपको ये अपनी गैलरी में लेके आ गया। यहाँ से आप अपनी गैलरी में से जो भी फ़ोटो लेना चाहते हो वो फ़ोटो आप ले सकते हो, लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो, लेकिन फ़ोटो पीएनजी में होना चाहिए। तो दोस्तों ये मेरा फ़ोटो पीएनजी में है, तो इसको मैं ले लेता हूँ, सिलेक्ट कर लेता हूँ। अभी इसको मैं क्या करूँगा, क्रॉपिंग कर लेता हूँ थोड़ा। तो मैं क्रॉपिंग इसको करने के लिए कहाँ गया, तो दोस्तों ये क्रॉपिंग है, इस पर क्लिक करके मैं क्रॉपिंग कर लेता हूँ। क्रॉपिंग करने के बाद में दोस्तों ये इस प्रकार से क्रॉपिंग करने के, तो दोस्तों अभी इसको मैंने क्रॉपिंग कर लिया। अभी डन पे क्लिक करता हूँ। डन पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों अभी इसको कहाँ पे लगाना वहाँ पे आप लगा सकते हो। तो दोस्तों मैं इसको यहाँ पे लगाऊंगा ऊपर में, ठीक है। तो ऊपर में ही रखूँगा मैं इसको फ़ोटो को यहाँ पे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा साइड में मैं इसको रखूँगा ऊपर में ही, ठीक है दोस्तों। तो अभी ये हमने यहाँ पे रख लिया, अपना फ़ोटो सेट कर लिया। अभी इसको मैं फिर से क्रॉपिंग कर लेता हूँ, बड़ा हो गया तो थोड़ा इसको मैं क्रॉपिंग कर लेता हूँ।
तो दोस्तों ये मैंने क्रॉपिंग कर लिया, अभी इसको डन कर देता हूँ। अभी देखिए हमारा ये फ़ोटो यहाँ पे लग चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपने फ़ोटो लगा सकते हो या फिर अपने चैनल का लोगो लगा सकते हो या फिर अपना youtube channel का लोगो लगा सकते हो। दोस्तों अभी हमारा ये चैनल आर्ट बन के तैयार हो गया। तो हम इसको अभी क्या करेंगे, गैलरी में सेव करेंगे। गैलरी में सेव करने के बाद करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे ऊपर ये एरो वाला निशान दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा सेव, ये लिखा हुआ यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों ये पीएनजी में है, पीएनजी में तो कुछ नहीं करना है, इसको छेड़छाड़ नहीं करना है। यहाँ पे सबसे नीचे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद में ये आपका, तो दोस्तों अभी ये आपकी गैलरी में डाउनलोड हो रहा है। तो डाउनलोड होने के बाद में दोस्तों आप इसको अपने चैनल में लगा सकते हो बड़ी आसानी से।
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताने का, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।